चाहिए कि हम सब साथ में है ना? तो उसके लिए आई रिक्वेस्ट एवरीवन कि वो अपना कैमरा ऑन करें राइट एंड इस मीटिंग को हम अलग अलग फ़ेज़ में करेंगे, जिसका पहला फ़ेज़ है एक स्टोरी है ना? है ना? और मुझे लगता है जो स्टोरीज होती है ना, वो बचपन से हमको इंस्पायर करती है ना? नानी दादी की स्टोरी मम्मी पापा की स्टोरी है ना? रात को सोने में भी काम आती है। और बहुत सारी स्टोरीज ऐसी होती है जो हमको टच कर जाती है है ना? बट कहीं ना कहीं वो स्टोरीज हो सकता है, बहुत सारी स्टोरीज बचपन में सुनाई गई हो, बनाई गई हो, है ना? या केवल इसलिए हमें बताई गई हो ताकि हमको चीज़ समझे बट आज जो स्टोरी यहाँ पर होने वाली है ना है ना, वो रियल स्टोरी होगी, है ना? और उसमें एक अकेला इंसान नहीं, एक कपल होगा जो अपनी स्टोरी बताए कि इस बिज़नेस में वो क्यों आए थे, इस बिज़नेस को उन्होंने क्यों करा, उनका बैकग्राउंड क्या है, और कहीं ना कहीं इस बिज़नेस में आने के बाद वो क्या फील करते हैं और उन्होंने क्या क्या इस बिज़नेस से पा लिया है राइट सो पहले फ़ेज़ को स्टार्ट करते हैं। वैसे मैंने ज़्यादा टाइम ले लिया but thank you so much for listening and मैं इनवाइट करता हूँ हमारे पहले keynote speaker mister Vijay Singh and Hemlata Panchwal from Dehradun. So over to you Saran ma'am.
Thank you Rahul ji. नमस्कार सभी को।
नमस्कार सभी को, नाम हेमलता पंचवाल, बिज़नेस वुमन।
तो दोस्तों शुरू करते हैं हम लोग एज पर जो ज़बरदस्त प्लेटफार्म है और हम बड़े खुश हैं इस प्लेटफार्म पे जब से हमने पार्टिसिपेशन शुरू किया है और ये एक बड़ा ही ज़बरदस्त प्रेस्टीज की बात है कि यहाँ बोलने का मौका मिल रहा है तो इसके लिए हम अपनी thank करते हैं इंटायर एलओएस को कि हमें यहाँ बोलने का मौका दिया गया। Thank you जो भी हमारे ग्रेट अपलाइन है, Narang sir, Rana Pratap and Chandra ma'am sir. Thank you sir. तो दोस्तों, जैसा कि हमारा ये फॉर्मेट है तो बिल्कुल इसी पे बात होगी। तो मेरा नाम विजय सिंह है दोस्तों, और मैं अपना थोड़ा परिचय दूँ। बाई प्रोफेशन, राहुल आवाज़ क्लियर है मेरी?
बिल्कुल सर, ऑल
ओके ग्रेट। तो दोस्तों, मैं ऋषिकेश का ही बॉर्न एंड ब्रॉटअप हूँ और मेरी बेसिक स्कूलिंग ऋषिकेश में हुई और फिर ग्रेजुएशन के लिए मैं पंतनगर यूनिवर्सिटी गया, वहाँ से मैंने एग्रीकल्चर में एजुकेशन ली। उसके बाद एनडीआरआई करनाल से फिर मैंने पोस्ट ग्रेजुएशन किया और मैं लोअर मिडिल क्लास को ही बिलोंग करता हूँ। शुरुआत में जिस तरह से इकोनॉमिक पोजीशन थी, लेकिन मेरे माता पिता जो ज़बरदस्त हैं, मेरे रोल मॉडल हैं और पूरी लाइफ में मैं जो उनके द्वारा दिए गए सीखे हैं, संस्कार हैं, उसी को फॉलो करता हूँ और मैं बड़ा खुश महसूस करता हूँ इसको करते हुए और ब्लेस्ड महसूस करता हूँ। तो उन्हीं के संस्कारों से मैं गाइडेड हुआ, मेहनत की और इलाहाबाद बैंक में 93 में मैं एग्रीकल्चर अफसर बना और काफ़ी ज़बरदस्त कहते हैं लाइफ अपने हिसाब से ही सिखाती है, अपनी तरह से। लाइफ का एक तरीका है दूसरों को विजडम देने का, दूसरों को बुद्धिमान बनाने का, यानी करेजियस बनाने का, स्ट्रांग बनाने का। तो उसी क्रम में फिर मेरी बहुत अच्छी पोस्टिंग हुई और मैनपुरी रहा, राठ हमीरपुर रहा, बांदा चित्रकूट रहा फिर देहरादून भी रहने का अवसर मिला, फिर डिब्रूगढ़ भी रहने का अवसर मिला, है नहीं, फिर ऐसी गाजियाबाद, और इस तरह से लाइफ चल रही थी। और 2000 में मैं मैनेजर बना 2006 में सीनियर मैनेजर बना। तो तब हम लोग दोनों हस्बैंड वाइफ जब 2008 में देहरादून में आ गए थे तो we were looking for something क्योंकि मेरे पिताजी को देखता था मैं हमेशा आगे बढ़ने की ज़बरदस्त उन्होंने एक ही सीख दी कि बेटा ईमानदारी और सच्चाई से अगर तुम्हें ज़िंदगी में आगे बढ़ने का मौका मिले तो इसको चूकना नहीं, आपको लेना चाहिए इसको। तो वो चीज़ हमेशा मेरे माइंड में रहती है। तो हम लुकिंग फॉर थे दोनों हस्बैंड वाइफ और चाहते थे कि जो बैंक में अच्छी पोजीशन थी सीनियर मैनेजर और लेकिन फिर भी सैलरी तो सैलरी है है नहीं? तो कई बार लगता है कम है और खर्चे बढ़ते जाते हैं। और तीन बच्चे हमारे, अभी मैं बात करूँ तो बड़ा बेटा मेरा आईटी इंजीनियर है, मोहाली में है, वर्क फ्रॉम होम कर रहा है। और दूसरी बेटी मेरी पंतनगर से ग्रेजुएशन के बाद national institute of nutrition Hyderabad से एमएससी स्पोर्ट्स न्यूट्रिशन कर रही है। तीसरी बेटी गार्गी कॉलेज में ग्रेजुएशन प्रोग्राम में है, दिल्ली। तो ब्लेस्ड की सब कुछ बढ़िया है। तो जब हम आ, कुछ ढूंढ रहे थे तो हम आगे बढ़ना चाहते थे, है तो कई चीज़ों को एक्सप्लोर किया हमने उस दौरान। तो जैसे कोई कहता था बुटीक खोल लो तो हम बुटीक पे जाते थे कि यार क्या खर्चा है, कितना बताओ इसमें क्या आउटपुट है। किसी ने कहा अच्छा क्रच खोल लो बच्चों की, तो हमने गए वहाँ पे कि भाई साहब क्या लागत आती है, कितना प्रॉफिट है इसका। तो इस तरह से हम डिफरेंट बिज़नेस को जब कोई सजेस्ट करता था या आता था माइंड में तो हम जाके एक्सप्लोर करते थे उसको। तो बीइंग एज ए बैंकर मैंने इतने पंद्रह साल के कैरियर में हम देखते थे कई लोगों को हम कभी रोज़गार योजना, बेरोजगार योजना में लोन देते थे और हमारे देखते ही देखते कुछ लोगों ने बड़ी अच्छी स्टैंडिंग हासिल की, लेकिन एज ए एम्प्लॉय हम कहीं नहीं, हम अपने ट्रैक पे ही चलते थे। तो ये चीज़ें भी इंस्पायर करती थी स्टार्टअप को लेके। तो तब इसी दौरान जब मैं बैंक में था देहरादून में, तब मेरा एक जूनियर था लड़का, मेरे से दस पंद्रह साल छोटा था, बैंक में एज ए पीओ आया था। तब उसने ऑफ़र किया कुछ कि सर आप कुछ बिज़नेस करना चाहते हो? तो मैं ढूंढ ही रहा था कुछ। तब उसने ज़िक्र किया कि एमवे बिज़नेस बढ़िया बिज़नेस है। तो मुझे उतना आइडिया नहीं था, इन्फॉर्मेशन नहीं थी। तो तब उन्होंने, सितंबर की बात है 2009 की, तब उन्होंने कहा एक बिज़नेस बिल्डिंग सेमिनार है और उसमें ये बताया जाएगा कि बिज़नेस कैसे बिल्ड किया जाता है। तो मुझे बड़ी अच्छी साउंड्स गुड लगा, मैंने कहा तो बढ़िया है। तो मैंने कहा बिल्कुल मैं आऊँगा कि संडे को है। तो उन्होंने कहा उसके दो सौ चालीस रुपये टिकट लगेगा। मैंने कोई बात नहीं भाई, बिज़नेस है, कुछ सीखने के लिए पे तो करना ही पड़ता है। तो बोले नहीं तुम हस्बैंड वाइफ दोनों आइएगा। मैंने कहा चलो दोनों आ जाएँगे। तो 2009 में सितंबर की बात है लगभग, और सनराइज होटल में एक बीबीएस था बहुत ही शानदार। तो हम दोनों गए हस्बैंड वाइफ और हमें बड़ा अच्छा लगा।
और वो ना, जो बीबीएस था हमारे ग्रेट अपलाइन अनिल और बिंदु नारंग सर का था तो हमें बड़ा अच्छा लगा, माहौल बिल्कुल ज़बरदस्त हो जाता है उसमें तो। तो हमें अच्छा लगा, हम दोनों ने यही डिसाइड किया कि हम इस बिज़नेस को करेंगे, बहुत बढ़िया है तो हैप्पीनेस है, हस्बैंड वाइफ भी है, यानी बैंक वालों को परिवार के साथ रहने का मौका नहीं मिलता है तो ये तो बिज़नेस और बढ़िया है, इसमें फैमिली के साथ बिल्ड करना पड़ता है। तो इस तरह से हमने स्टार्टअप किया। तो मैं चाहूँगा हेमलता जी भी बताए कि क्या और भी चीज़ें थी जो हुई और क्या लाइफ में चेंज आया, फिर मैं आगे कवर करूँगा।
नमस्कार सभी को और नाम हेमलता पंचवाल है और आज मैं बिज़नेस वुमेन हूँ, लेकिन पिछली जो हमारी कुछ सालों की जो जर्नी रही है उसके बारे में मैं थोड़ा सा बताना चाहूँगी। उससे पहले मैं थैंक यू करना चाहूँगी अनिल एंड बिंदु नारायण सर का और मैम का। थैंक यू सर, हमें आपने अपॉर्चुनिटी दी इस प्लेटफॉर्म पर आने की। और दूसरा थैंक यू करना चाहूँगी जो हमारे अपलाइन है, हमारे मेंटोर हैं आरपी सर और चंद्रा मैम, है ना। उन्होंने हम दोनों को तराशा, है नहीं। वो कहते हैं ना कि एक पत्थर होता है और उसको मूर्ति बनाने में कोई एक ऐसा हमें मेंटोर चाहिए होता है जो हमारे माइंड को भी तराश सके। और सबसे बड़ी बात, इस बिज़नेस में माइंड को ही तराशा जाता है, तभी आप बिज़नेस कर पाओगे। तो ये काम जो है हमारी अपलाइन चंद्रा मैम और आरपी सर ने किया, इसके लिए मैं बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगी सर का, मैम का। तो थोड़ी जर्नी में पीछे लेके जाती हूँ। आज हम प्लेटिनम हैं इस बिज़नेस में, है ना, लेकिन पहले मैं जो थी, मैंने कहा ना जैसे मैं आज एक बिज़नेस वुमेन हूँ, लेकिन मैं पहले एक टिपिकल हाउस वाइफ थी, बिल्कुल हाउस वाइफ जैसे, बिल्कुल एक आदर्श गृहिणी बोलते हैं ना, वो थी मैं। हूँ तो आज भी, लेकिन एक और टैग अच्छा सा लग गया है कि मैं बिज़नेस वुमेन हूँ। विजय सर बिज़नेस जो है BANKER थे, तो उनको बिज़नेस ज्यादा समझ में आता था, है नहीं। मुझे समझ में आते थे प्रोडक्ट, क्योंकि मुझे लगता था मेरा घर एकदम हाइजीनिक होना चाहिए और साफ सुथरा होना चाहिए। मैंने जैसे बोला आदर्श गृहिणी, नहीं, और बर्तन बिल्कुल चमकते दमकते साफ सुथरे होने चाहिए और साथ में मैं भी चमकती दमकती रहूँ, ऐसा ना हो कि घर तो चमकता दमकता रहे और मैं बिल्कुल बेकार सी हो जाऊं, नहीं। तो इसलिए फिर मेरे को इसके प्रोडक्ट बहुत अच्छे लगे। प्रोडक्ट में इसमें न्यूट्रीलाइट, मेरे को सबसे पहले न्यूट्रीलाइट के बारे में बताया गया, क्योंकि मुझे थायराइड की प्रॉब्लम थी। मेरी सबसे छोटी बेटी हुई तब तब से मुझे थायराइड था। आज वो सत्रह साल की है और।
ये सोचिए कि सत्रह साल पहले मुझे थायराइड हुआ था, है ना? इतनी परेशान थी मैं मैं सोचती थी मेरी स्किन अच्छी रहे, मेरे बाल ना झड़े, नहीं, और मेरा हार्मोनल डिसबैलेंस रहे, थोड़ा सा सही रहूँ मैं, खूबसूरत दिखती रहूँ, जैसे पहले थी वैसी दिखती रहूँ। तो मुझे बताया उन भैया ने कि आप जो है ना इसके प्रोडक्ट बहुत अच्छे हैं, आप इसके प्रोडक्ट यूज़ कीजिए और ये जो है फ़ूड सप्लीमेंट है। तो मेरे पापा आयुर्वेदिक आयुर्वेदाचार्य रह चुके हैं तो मुझे इस बारे में पता था कि सप्लीमेंट क्या होते हैं और आयुर्वेदिक क्या होता है, आयुर्वेद क्या होता है, है नहीं? तो ऑर्गेनिक क्या होता है और ओरिजिनल प्रोडक्ट क्या होते हैं। तो मुझे लगा कि मुझे जो है इसके प्रोडक्ट यूज़ करके देखने चाहिए। तो मैं इस बिज़नेस में आई, प्रोडक्ट के लिए आई। जैसी मैं आज से सत्रह साल पहले जो मुझे थायराइड हुआ था, आज मुझे थायराइड मेरा बिल्कुल ठीक है, मुझे थायराइड में कोई प्रॉब्लम नहीं है और मैं आपके सामने दिख भी रही हूँ, मेरी स्किन ठीक है, बाल भी आई जाएँगे दोबारा, क्योंकि पहले जितने थे उतने तो नहीं हो सकते, <laughs> है नहीं? लेकिन आज मुझे कॉम्प्लीमेंट मिलते हैं और बहुत अच्छे कॉम्प्लीमेंट मिलते हैं जिनको देख के मुझे खुशी होती है, है नहीं? और चंद्रा मैम को देख के मुझे बहुत खुशी होती है। देखिए हम लोग जो है ना आर्टिस्ट्री और न्यूट्रीलाइट को यूज़ करके अपनी एज को पीछे कर सकते हैं, अपनी एज को हम 20 साल आ, कम कर सकते हैं। नहीं, हम लोग दिखते हैं, जो भी एमवे बिज़नेस करते हैं वो दिखते हैं। आर्टिस्ट्री और प्रोडक्ट और न्यूट्रीलाइट के प्रोडक्ट जब हम यूज़ करते हैं तो हमारी बॉडी पे दिखते हैं, झलकते हैं। तो लोग पूछते हैं आपकी एज इतनी है, आप क्या यूज़ कर रही हो, आप तो दिखती नहीं हो इतनी एज की। तो मुझे बड़ी खुशी होती है। और फिर जो है इसमें प्रोडक्ट मैं यूज़ करती रही और मुझे अच्छे प्रोडक्ट तो चाहिए चाहिए थे, लेकिन मुझे अपने हस्बैंड का साथ भी चाहिए था, क्योंकि ये बैंकर थे और ट्रांसफ़र होता रहता था। तो मुझे ये लगता था यार तुमने मुझसे शादी की है तो मेरे साथ रहने के लिए की है या बैंक के साथ रहना है, <laughs> डिसाइड कर लेते हैं। <laughs> तो इन्होंने फिर ये डिसाइड किया कि हम लोग एमवे बिज़नेस करते हैं साथ में, और आज मैं इतनी खुश हूँ इस लाइफ से, एमवे के साथ में और अपने हस्बैंड के साथ में। मुझे फुल टाइम हस्बैंड मिले, है ना? और पहले से ज़्यादा अच्छे रिलेशनशिप हो गए हैं हमारे, हमारी फैमिली में, हमारे बच्चों के साथ अच्छे रिलेशनशिप हो गई हैं और मुझे बहुत पसंद है, मुझे बहुत अच्छा लगता है। और ये सब चीज़ें आरपी सर, चंद्रा मैम और एक एमवे के साथ में होने से हुआ, है नी? और आगे क्या क्या हमने लाइफ बेहतर हो गई है जो मैंने बताया, और बाकी विजय सर बात करेंगे। और थैंक यू सो मच. नमस्कार सर।
ग्रेट बिल्कुल हेमलता जी यंग और ब्यूटीफुल होती जाती हैं दिनों दिनों। तो ये देख के मुझे अच्छा लग रहा है कि एक सही डिसीज़न है हमारी लाइफ का ऑफ़ कोर्स तो दोस्तों, बहुत बढ़िया रहा। बीच में मेरा बेटा भी नारंग सबसे मिला था, उनके घर गया था, उसने बताया था, बड़ा प्रभावित हुआ था उनके घर जाके, दिव्यांशु सिंह, जो भी इंजीनियर है।
और उस जो उसने एमवे में सीखा, उसकी लाइफ में बड़ा काम आ रहा है, बड़ा व्यक्तिगत डेवलपमेंट हुआ उसका। तो दोस्तों, इस तरह से हम बिज़नेस में आ गए और बिज़नेस में आ तो जाता है व्यक्ति, लेकिन कई बार एज ए कंज्यूमर कभी काम किया, कभी नहीं किया, इस तरह से चलता रहता है। देहरादून में पोस्टिंग थी, घर बन गया था शानदार, ईश्वर की कृपा से, पिताजी के आशीर्वाद से माता पिता के आशीर्वाद से तो लाइफ बढ़िया हो गई थी तो होता ही है। और फिर जब 2013 में चीफ मैनेजर बना जब मैं तो फिर ट्रांसफ़र शुरू हो गए, फिर से उसने कहा, फिर जाओ जी, अब तो जितनी दूर पहले जाते थे उससे ज़्यादा दूर जाना पड़ेगा। तो बच्चे लोग देहरादून में ही सेट थे, मुझे ही जाना पड़ता था सब जगह। तो ये चीज़ मुझे जो ईश्वर की कृपा से हमने उपलब्धि हासिल की, सम्मान हासिल किया अच्छा घर बना, अच्छी लाइफ थी, लेकिन कुछ मिसिंग लिंक हमने महसूस किए जीवन में। जैसे कई बार परिवार को हमारी ज़रूरत होती थी, पर हम नहीं रहते थे वहाँ, नहीं क्योंकि हमारे जॉब एप्लीकेशन है, place of posting is very distant, कई बार 24 घंटे की जर्नी भी होती थी जब डिब्रूगढ़ में रहा। तो ये चीज़ मुझे लगी कि हम परिवार के साथ रहें, तो ये एक डिसीज़न बना कि कुछ करेंगे ताकि ये एमवे से हमें मिला। और फिर हमने इसको पिछले पाँच छः सात सालों से सीरियसली करा और हमें मेंटर मिले आरपी सर और चंद्रा मैम, जिनका हमारे जीवन पे बहुत गहरा प्रभाव है। और हम हमेशा ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि वो हमारी लाइफ में हमेशा बने रहें, क्योंकि उनकी ब्लेसिंग से हमें बहुत फ़ायदा होता है हर तरह से। तो जब हमने इसको अंडरस्टैंड किया, इस बिज़नेस को प्रॉपरली कि डायरेक्ट सेलिंग क्या है, तो मैं अपनी जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है वो मैं ज़रूर शेयर करना चाहूँगा आपसे दोस्तों। जो डायरेक्ट सेलिंग है, अगर आप इसको देखें तो ये बहुत तेज़ी से उभरता हुआ उद्योग है और इस पिछले चार पाँच सालों में लगातार डबल डिजिट की ग्रोथ पे चल रहा है। यानी आज जब जॉब को लेके इतना चैलेंज आ रहा है, इनकम श्रिंक हो रही है और अनसर्टेनिटी का माहौल प्रिवेल कर रहा है, तो ऐसे में जो ये बिज़नेस है हमारा एमवे बिज़नेस, ये हेल्थ और फिटनेस तो नेक्स्ट ट्रिलियन डॉलर इंडस्ट्री है। ई कॉमर्स जो कि भविष्य का तरीका है व्यापार करने का और एक एक्स्ट्रा इनकम, इन सब चीज़ों को नीड को फुलफिल करता है और हर आदमी को अट्रैक्ट करता है ये। तो ज़बरदस्त है। और इसके जो बेसिकली फ्यूचर है, फ्यूचर बहुत ब्राइट है दोस्तों। जैसा कि हमारी कंपनी ने खुद का मैन्युफैक्चरिंग प्लांट सेटअप किया और पिछले तीन चार सालों में एक हज़ार करोड़ का इन्वेस्ट किया भारतवर्ष में, है नहीं? तो उस फैक्ट्री की क्षमता बहुत ज़्यादा है। अभी तो उतना टर्नओवर ही नहीं हुआ, उसका आधा या चौथाई टर्नओवर इंडिया में हो रहा है जितनी उस फैक्ट्री की कैपेसिटी है। और इवन जब कोरोना हुआ था तो यहाँ से कई सारे प्रोडक्ट अमेरिका एक्सपोर्ट हो रहे थे इम्यूनिटी बूस्टर के रूप में, तुलसी, अश्वगंधा इत्यादि।
तो एक समय का बिज़नेस है, आने वाले टाइम का फ्यूचर का बिज़नेस है। तो अगर इसमें चार जो महत्वपूर्ण पिलर है उसकी बात करें तो जो पहला इसका स्ट्रॉन्ग पिलर है एमवे कंपनी जो हमें इस बिज़नेस को ऑफ़र करती है, वो उस पर कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है, उसको समझने की ज़रूरत है। एमवे कंपनी के क्रेडेंशियल क्या इसके आदर्श हैं, क्या इनका विजन है तो उसके लिए ज़रूर मैं अपील करूँगा जो लोग नए इस प्रेजेंटेशन को अटेंड कर रहे हैं कि वादे जो निभाने एक बुक है, बड़ी अच्छी, वो अवेलेबल है, वो ज़रूर आप पढ़ें। अगर हमने नहीं पढ़ी है, जो भी डिस्ट्रीब्यूटर एग्जिस्टिंग तो हमें पढ़ना चाहिए ताकि हमारा फेथ एमवे पे जमे। हमें पता होना चाहिए क्या हमारा राइट डिसीज़न है एमवे के साथ आने का, क्योंकि कई बार जब हमें नॉलेज नहीं होता और जब कोई आके हमें उल्टी सीधी सलाह देता, वो देगा, अगर हम फ़ील्ड में काम कर रहे हैं तो हर तरह का आदमी मिलेगा। तो अगर हमें नहीं क्लियर है कि हमारे पास क्या है तो कई बार मन में डाउट आ सकता है। तो पुस्तक हेल्प करेगी हमारे डाउट को दूर करने में। बिल्कुल। दूसरा इसका ज़बरदस्त पार्ट जो है एजुकेशन सिस्टम है। मैं अगर बात करूँ अपनी तो मुझे सबसे इसका जो पावरफुल पार्ट लगा, एजुकेशन सिस्टम लगा, इसकी जो बुक्स है, वो एक आदमी की सेल्फ इमेज को, मेंटल स्टेट को कितना अपलिफ्ट करती है। मेरे ऊपर तो 180 डिग्री का प्रभाव पड़ा उन पुस्तकों की वजह से। और शुरू के चार पाँच साल तो मैं इसके सिस्टम को, मुझे बड़ी क्यूरियोसिटी होती थी, जो भी बुक्स मुझे अच्छी लगती थी मैं उसको लाता था, पढ़ता था। मेरी पहली बुक जो ज़बरदस्त इसमें मुझे मिली, see you at the top by Zig Ziglar, उसने बहुत ही बहुत ट्रांसफॉर्म किया मेरे व्यक्तित्व को, तो मुझे बड़ी अच्छी चीज़ लगी है। तो इस तरह से इसमें गुरुकुल एजुकेशन सिस्टम है। और तीसरा इसका महत्वपूर्ण पिलर है टीम, है नहीं, जो हमें स्पॉन्सर करते हैं इस बिज़नेस में, जो हमारे अपलाइन होते हैं, जो कोच होते हैं। तो सबसे ज़बरदस्त चीज़ क्या है कि इसमें आपको एक कोच मिलता है, एक गाइड मिलता है। हम कोई भी काम करें जीवन में, अगर उस काम में हमें कोई चैलेंज आता हमेशा आएगा, कोई भी काम कर लीजिए, एफ एस एस I यानी लेबर लॉ, जीएसटी, इतने झंझट हैं कि आप जॉब के साथ साथ कुछ करने की सोच नहीं सकते अगर आप अकेले हैं। तो कई बार पार्टनरशिप में जाते हैं तो और बड़ी गलती करते हैं, अगर, क्योंकि पार्टनरशिप लगभग 99% मैंने देखा फेल होती है। क्यों? इंसान इंसान होता है और उसमें मानवीय कमजोरियाँ होती हैं। तो इसमें जो मेंटरशिप है, एक वेस्टेड इंटरेस्ट है टीम का हमारे अंदर, और वो हमें डेवलप करता है, ग्रूम करता है। जैसा कि हेमलता जी ने बताया है नहीं, हर महारथी को एक सारथी चाहिए, हर हीरे को एक जोहरी चाहिए, सबको एक चाहिए होता है जो उनको निखारे, क्योंकि आदमी अपने को नहीं निखार सकता, कई बार अपनी कमियाँ नहीं देख सकता, अपने को तो परफेक्ट ही समझता है वो। लेकिन एक जब मेंटर मिलता है, कोच मिलता है, तब वो आपके उन संभावनाओं को, उन पॉसिबिलिटीज को, उस पोटेंशियल को देखता है जो कई बार हम नहीं देख पाते अपने अंदर।
तो वो बिलीफ देता है यू कैन डू इट और ये कहते हैं कि जब आप लोगों से सर्वश्रेष्ठ निकालना चाहते हैं तो उनमें विश्वास व्यक्त करना एक बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ होती है। तो वो यहाँ के सीखा। यानी हमने इतनी अच्छी बुक पढ़ी seven habit of highly effective people कि पेरेंटिंग कैसे की जाए, अपने परिवार में कैसे रिलेशन रखा जाए, यानी बहुत सारी चीज़ें यहाँ के सीखी और बहुत बढ़िया लग रहा है इसका जो सिस्टम है। तो ये है तो ये चौथा जो इसका पिलर आता है वो आप है, यानी हम है। तो हमें इस बिज़नेस के लिए एक राइट पर्सन बनना है। राइट पर्सन कौन है इस बिज़नेस के लिए? जो मेहनती है, महत्वाकांक्षी है, सीखने को तैयार है, बदलने को तैयार है, काम करने को तैयार है, टीचेबल है, अकाउंटेबल है। तो ये वो व्यक्ति है। <laughs> ये व्यक्ति बड़े कम मात्रा में पाए जाते हैं। तो इसलिए क्या होता है कि सक्सेस माइनॉरिटी में क्रिएट होती है। तो कई बार जरा सी अब लाइन कहती है, यार देखो मीटिंग में आओ ना तो कैमरा ऑन करो। अब ये कितनी कोई बहुत बड़ी बात है क्या? लेकिन हम नहीं करते। क्यों नहीं करते? अरे सर ठीक है, क्योंकि भाई नहीं करेंगे तो भी कुछ नहीं होने जा रहा, कोई बोलेगा तो है नहीं कि तुमने क्यों नहीं किया। लेकिन कहते हैं इस इतनी छोटी सी बात आपकी कैरेक्टर को एग्जिबिट करती है, किस तरह के व्यक्ति हैं आप, है नहीं? अगर आप एक कैमरा ऑन नहीं कर रहे अपलाइन के कहने से तो बाकी तो बहुत बड़े बड़े काम है। अपलाइन कुछ नहीं कहती आपसे, वो आपकी एक परसेप्शन बनता है आपका, किस तरह के व्यक्ति हैं आप, है नहीं? जब आप इस बिज़नेस में एक राइट पर्सन बनते हैं तो निश्चित रूप से ग्रोथ आती है। कहते हैं कि सफलता जो मिलती है, जो मैंने अपने अनुभव में सीखा कि प्रारब्ध और कर्मों का फल होती है। कई बार हम कर्म करते हैं, मेहनत करते हैं, सफलता नहीं मिलती, कोई बात नहीं, लेकिन प्रारब्ध का हो सकता है कुछ प्रभाव हो, कुछ चीजें हमारे कंट्रोल में नहीं होती है। नहीं, हिंदू मैथोलॉजी में तो ये माना जाता है पूर्व जन्म में जो कर्म किए उसका भी फल ये भी मिलेगा। तो लेकिन हमें क्या करना चाहिए, मेरी ये सोच है, हमें अपना काम करना चाहिए। कम से कम ये जो हमारी मेहनत है, कर्मा, ये इकट्ठे तो हो रहे हैं, है नहीं? तो बिल्कुल फलीभूत होंगे। कोई रोक सकता है कि हमारी हिंदू मिथोलॉजी में कहा गया कि कर्म कोई रोक सकता नहीं उसका फल, चाहे अच्छा हो चाहे बुरा हो। तो हम तो अच्छा काम करते हैं गुड इंटेंशन के साथ, खुश होके मुस्कुराते हुए, है नहीं? तो हमें अपना काम करना चाहिए। तो ये एक राइट पर्सन बनने की बात है। तो टेंजिबल रिवॉर्ड्स की बात करें तो जैसे हेमलता जी ने बताया कि हमारी फिटनेस बहुत बढ़िया हो गई है नहीं? तो ईश्वर की कृपा है और बढ़िया चीज है। भीड़ से अलग हो जाते हैं हम लोग, कहीं भी जाते हैं, कहीं मस्ती मारने, बिल्कुल एक अलग मेंटल स्टेट में रहते हैं हम लोग, है नहीं? एंजॉय करते हैं एक दूसरे की एसोसिएशन। इंटेंजिबल बहुत सारे रिवॉर्ड है। लाइफ का एक पर्पस समझ में आने लगा कि यार बहुत सारी चीजें आदमी नहीं करता, तो यहाँ आके समझ में आया कि यार मेडिटेशन भी एक करना चाहिए, आध्यात्मिकता की भी एक यात्रा है, है नहीं? हमारे एक अच्छे फ्रेंड होने चाहिए जिनकी कमी बहुत ज्यादा <laughs> महसूस की जाती है जब जॉब में आप होते हैं। तो यहाँ पे एक पॉजिटिव सोच, जीवन का पर्पस, एक गोल, एक आपकी खुशी अंदर जो आपको महसूस होती है, लोग तो चेहरे को देखते हैं लेकिन आप अंदर महसूस करते हैं, तो वो चीज यहाँ आके अच्छी होने लगी। तो ये बहुत बढ़िया है, है नहीं?
तो अब इसमें कैसे हमें काम करना है तो अब बात करते हैं लास्ट में कि कई बार क्या होता है कि इसमें ये मैं कहना चाहूँगा और फिर हम लोग एंड करेंगे कि कई बार हम जो होते हैं इसमें सक्सेसफुल नहीं होते या शुरुआत में जब कोई एबीओ इसमें आज अगर ज्वाइन करें नए डिस्ट्रीब्यूटर और वो अब आगे का प्लान कर रहे हैं तो ये सलाह दी जाती है कि आप इस बिज़नेस को सीखिए और करने का प्रयास ना करें। अगर आप इस बिज़नेस में आ गए हैं, आपको अच्छी लगी चीज़ें, आपने कुछ पुस्तकों का अध्ययन किया जो कि रिकमेंडेड है हाईली स्टार्टिंग कोई भी नए एबीओ को वादे जो निभाने हैं कॉपी कैट मार्केटिंग इक्कीसवीं सदी का व्यवसाय, अगर इन पुस्तकों को पढ़े बिना इस बिज़नेस की अंडरस्टैंडिंग नहीं ली तो निर्णय मज़बूत नहीं होगा, है नहीं? कमज़ोर सा होगा, चलो कर लेते हैं, देखते हैं। मेरे अपलाइन बताते हैं आरपी सर कि इस बिज़नेस को करने के लिए विजन और विजडम चाहिए। जिन लोगों के पास विजन और विजडम होता है, क्योंकि ये डिलेड ग्रेटिफिकेशन पे काम करता है बिज़नेस, इसका परिणाम आने में देर लगती है, एसेट बनाते हैं हम लोग, तो उसके लिए अगर विजन और विजडम नहीं है तो जब चैलेंजेस आएँगे तो आदमी अपने प्रयास करने छोड़ सकता है कि यार कुछ नहीं हो रहा, बेकार है, लगता गलत फंस गए। तो आपको ये तीन पुस्तकें अध्ययन करेंगे तो ये हेल्प करेगी समझने में। और इसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप होना चाहिए एक नए व्यक्ति के लिए, इसके प्रोडक्ट यूज़ करना चाहिए, जो भी ज़रूरत के। प्रोडक्ट का नॉलेज लेना चाहिए। हमारे पास एक प्रोडक्ट है जो डिफरेंट रेंज में है। कंपनी खुद मैन्युफैक्चरिंग करती है, पेटेंटेड प्रोडक्ट है, शानदार प्रोडक्ट है, ऑर्गेनिक प्रोडक्ट है, तो उसको हमें यूज़ करना चाहिए एज पर नीड और उनका नॉलेज लेना चाहिए। जैसे कि आज हम सब लोग एक हेल्थ PASSION PRENEUR के रूप में प्लान कर रहे हैं काम करने का, तो नॉलेज होना चाहिए हमें कि ये प्रोडक्ट की फिजियोलॉजी पे कैसे काम करते हैं हमारे शरीर में। सेलुलर फिजियोलॉजी में विटामिन, मिनरल्स, प्रोटीन और फैट का क्या रोल है, कैसे वो एक सेल को हेल्दी बना के उस डिजनरेट जो सेल होती जा रही है उसको वापस कैसे स्ट्रेंथ देता है, और भयंकर न्यूट्रिशन की कमी के कारण जो शरीर और सेलुलर लेवल पे डाउन है, कैसे वो न्यूट्रोजेनोमिक्स, न्यूट्रोजेनेटिक्स इस माध्यम से कैसे हमारे को हेल्थ देता है, ये अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए ताकि हम उसको एक सही सोल्यूशन और एक सही हेल्थ एडवाइजर के रूप में वो परिवार हमें जाने। तो इसके लिए अपनी एक तैयारी की ज़रूरत है, अपने माइंडसेट को बेटर करने की ज़रूरत है, इसके बिज़नेस मॉडल को समझने की ज़रूरत है, इसमें पैसा कैसे आता है ये समझने की ज़रूरत है। और कुछ चैलेंजेस इनिशियली जो नए लोग के बीच में आते हैं, यार वेबसाइट पे जाते हैं तो अभी हम ऑर्डर करने जा रहे थे पर हमने देखा अमेज़न में तो जी सस्ता मिल रहा है एमवे से भी। तो ये समझने की ज़रूरत है कि हमारे लिए राइट क्या है, रॉन्ग क्या है। हम इस बिज़नेस में एसेट बनाने आए हैं, एक बड़ी इनकम बनाने आए हैं, तो हमें कैसे अपनी तैयारी करनी चाहिए। तो इसके रूप में वो लगभग किसी भी व्यक्ति को जो नया आया तो एक महीना, दो महीना मतलब जितना भी वो अपने को समय दे, अपने रिसोर्सेज परिस्थितियों के हिसाब से एक खुद को वर्क ऑन करना चाहिए, कुछ पुस्तकें पढ़नी चाहिए और स्किल विद पीपल वगैरह। और दूसरी जो इसमें पार्ट आता है, वो आता है नेटवर्क बिल्डिंग का, टीम बिल्डिंग का। तो टीम बिल्डिंग के लिए उसके लिए भी एक तैयारी की ज़रूरत है। तैयारी की ज़रूरत है क्योंकि हम लोगों ने जैसे हमारे लोगों ने या तो खेती की है या दुकान चलाई है या नौकरियाँ की हैं, इसी तरह के काम किए हैं। हमने कभी नेटवर्क नहीं बनाया, कभी टीम नहीं बनाई। तो टीम बनाने के हुनर, टीम बनाने के स्किल्स, माइंडसेट बिल्कुल अलग है क्योंकि लोग अलग है, बहुत तरह के लोग हैं। तो इसके लिए स्किल सेट चाहिए, ये अपने आप में एक कंप्लीट हुनर है। तो इसको हमें सीखना चाहिए और सीखने के लिए अगेन हमारे पास टीम है, गुरुकुल है और कुछ पुस्तकें हैं जो एक लॉन्चिंग your future या कोई भी नेटवर्क बिल्डिंग की गाइड और स्किल विद पीपल और क्वेश्चन आर द आंसर, इस तरह के कुछ पुस्तकों को पढ़ने की ज़रूरत है ताकि जब हम लोगों के बीच में जाएँ तो हमारे पास जो हमारे अपलाइन बताते हैं आरपी सर कि पाँच कलाएँ चाहिए नेटवर्क बिल्डिंग का महारथी बनने के लिए, प्रश्न पूछने की कला, संबंध बनाने की कला, सही प्रश्न पूछने की कला, संबंध बनाने की कला, सुनने की कला, है नहीं, असहमत होते हुए भी सहमत होने की कला और प्रमोशन की कला। तो इन पाँच कलाओं का आपको माहिर होना चाहिए इस बिज़नेस में आगे बढ़ने के लिए। तो इसके लिए पूरा सिस्टम हम पे मौजूद है, लेकिन करना हम ही को है। हमें कोई हमें सपोर्ट कर सकता है, गाइड कर सकता है, लेकिन एज ए राइट पर्सन हमें इस बिज़नेस में अपनी सारी एक्टिविटी, अपने सारे एफर्ट करने हैं। तो इस तरह से हम देखते हैं कि चैलेंज बिल्कुल आएँगे, है नहीं, ये यात्रा आसान नहीं होती और हम अगर हमारा कंट्रोल है तो अपने ऊपर है, यानी हमारी प्रिपरेशन के ऊपर, अपने माइंड सेट को, अपने स्किल सेट को कैसे प्रिपेयर करते हैं, है नहीं। अगर हम कुछ नहीं कर रहे, कहते हैं ना कि जब हम निकलेंगे घर से तो दिक्कतें आएँगी, हमें उसके लिए तैयार करना है, हम कुछ ना करें, जो कर रहे करते रहे तो कोई दिक्कत नहीं, लाइफ वैसी चलती रहेगी। लेकिन अगर हम आगे बढ़ने के लिए कुछ सोच रहे हैं तो फिर तैयार रहिए, चैलेंज बहुत तरह के आएँगे। इवन जॉब भी करते हैं तो उसमें भी चैलेंज है, है नहीं, तो स्टार्टअप करते हैं तो वहाँ भी चैलेंज है। लेकिन यहाँ एक एक बेटर पार्ट क्या है, सबसे बेस्ट ब्यूटीफुल पार्ट, यहाँ एक मेंटर है, कोच है, अपलाइन है, जो अपने अनुभव से, अपनी बुद्धिमत्ता से आपको उन चैलेंज से निकालने के लिए तैयार है। तो ये इस बिज़नेस का सबसे ब्यूटीफुल पार्ट है। तो अगर आप राइट पर्सन तैयार हैं बनने के लिए तो मुझे लगता है एमवे बिज़नेस एक अच्छा बिज़नेस है और पैसे कमाने के तो बहुत से रास्ते हैं और सब लोग कमाते हैं, लेकिन ये एक ऐसा पैकेज है, एक ऐसा बिज़नेस है जो हमारे जीवन में एक संतुलन लाता है, हमारे आध्यात्मिकता में, हमारी हेल्थ में, हमारी फाइनेंस में, है नहीं, हमारी फ्रेंडशिप में, सभी एरिया में ग्रेजुअली ग्रो होने लगते हैं और तब आपको लगता है कि एक अच्छा मेरा डिसीज़न है इस बिज़नेस को करने का।
तो बहुत बढ़िया रहा और हम अगेन अपने ग्रेट मेरे जो कोच है आरपी सर चंद्रा मैम, उनको धन्यवाद देते हैं कि उन्होंने हमें इस प्लेटफॉर्म पे बोलने का मौका दिया। नारंग सर और अनिल और बिंदु मैम को thank देते हैं। आप सर हमेशा इंस्पायर करते हैं हमें और बड़ा अच्छा लगता है और कई चीज़ें कॉपी करने की कोशिश करते हैं। तो क्योंकि इस बिज़नेस की एक सबसे ज़बरदस्त चीज़ है कि जो आपको इंस्पायर करे उसकी नकल करिए। तो thank you for being part of our life and contribution देने के लिए। Thank you sir ma'am, सभी को धन्यवाद, नमस्कार।
वाह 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 अमेजिंग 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 और uh, मैं सबसे पहले तो thank you बोलना चाहूँगा है ना विजय सर और हेमलता मैम को कि उन्होंने अपनी स्टोरी शेयर करी। और uh, इतने सालों का सफ़र है ना 2009 में उन्होंने बोला शुरू करा था और इतने सालों का सफ़र उन्होंने इतने आसान शब्दों में आधा घंटे में लगभग हमें बताया है ना। मार्वलेस अमेजिंग और मुझे लगता है बहुत सारे लोगों को इंस्पायर करा होगा। शायद कुछ नए लोग ज़रूर होंगे जो सोच रहे होंगे यार कुछ तो बताया नहीं अपनी स्टोरी बता रहे थे है ना। चार पाँच लोगों की तारीफ़ कर दी कुछ टीम टीम बोल रहे थे पता नहीं क्या है है ना। बट मैं आपको बोलना चाहूँगा धीरे धीरे जब आप इस बिज़नेस में आगे बढ़ेंगे ना तो आपको समझ आएगा वो टीम क्या है है ना। जैसा कि सर ने बोला ना विजय सर ने है ना कि वो टीम ही है जो आपको इस बिज़नेस में आगे बढ़ाती है है ना। कहीं ना कहीं वो जॉब में अपनी बहुत सेटल थे बैंक में सेटल थे और आप आप मेरे ख्याल जितने भी लोग यहाँ पर हैं सब सहमत करें कि एक बैंक की जॉब को हम सब कहीं ना कहीं मानते हैं कि चलो यार सेट हो गया सब, है ना, सब बढ़िया है है ना। <laughs> है ना, सरकारी हो गया, चलो यार बढ़िया है, राइट। लेकिन आपको समझना पड़ेगा कि being in a job also उन्होंने इस बिज़नेस को कैसे करा और वही पावर है टीम की। अगर आपने हेमलता जी को देखा होगा तो आपने देखा होगा कि एक हाउस वाइफ है ना, आज हेल्थ की बात कर रही है, आज ब्यूटी की बात कर रही है, उनका ट्रांसफॉर्मेशन आपने देखा होगा वो किस तरीके से बात करें, क्योंकि ज्यादातर आप देखोगे तो हाउस वाइफ को आप देखोगे इस तरीके से वीडियो में या कहीं ना कहीं बिजनेस की अगर मैं बात करूँ तो आप सोच भी नहीं सकते कि बाहर किसी बिजनेस में हस्बैंड वाइफ साथ में बिल्ड कर। That's why I am saying and मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि ये बिजनेस बिजनेस नहीं है, है ना, it's a whole set of life जो आप हमने अपनी जिंदगी में चाहते हो। बोलते हैं ना वो चारों खाने जो चित हो गए ना हमारे, है ना, इस बिजनेस में आके वो चारों खाने सेट हो जाते, राइट, है ना। और कहीं ना कहीं जब उन्होंने अपनी स्टोरी की बात करी तो मुझे लगता है उन्होंने एक चीज बड़ी इंपॉर्टेंटली बताई हेमलता जी ने कि हम कहीं ना कहीं एक सॉल्यूशन प्रोवाइडर हैं, कहीं ना कहीं हम लोगों की इस बिजनेस के थ्रू हेल्प कर रहे हैं, जैसे उनकी हेल्प हुई किसी के थ्रू, है ना। तो उन्होंने कहीं ना कहीं बोला कि मुझे थायराइड था और कहीं ना कहीं बहुत सारी, है ना, वो चैलेंजेस वो फेस करी थी, बट किसी ने, है ना, थ्रू दिस बिजनेस वो प्रोडक्ट बताया और कहीं ना कहीं उनको बहुत फायदा हुआ।